नमस्कार किसान भाइयों उड़द, मूंग, अदरक सब चीज़ों के बाद हम पहुँचे हैं सोयाबीन के खेत पे। और सोयाबीन बहुत शानदार है, देखिए ना आप फसल देखेंगे तो बहुत शानदार लगेगी आपको। लेकिन अभी सुबह के सात, साढ़े सात बजे हैं और आप देख रहे हैं काफ़ी सारे पत्ते उल्टे हुए हैं। यहाँ पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है, सूखे की स्थिति के कगार पर है खंडवा ज़िला। उसके बाद भी अभी तक जो फसल है वो बहुत शानदार है, मतलब अभी यहाँ पानी गिर जाए तो म, मतलब जान आ जाएगी। और आप देखेंगे कि आ, यहाँ पे जो है आ, स्प्रे हुआ है gibberellic zero zero one percent का। और आप कोई भी कंपनी का ले लें, एडवांस का अवार्ड आता है और सिस्टोनिक का स्विंगर आता है और गोदरेज का डबल, आप इनमें किसी का स्प्रे कर सकते हैं। और आप फ्लावरिंग की कंडीशन दिखाता हूँ आपको कि कैसे फूल आए हैं इस पर। ये पौधा है मेरे पास, कोई भी पौधा आप ले लें। मैं तो ये इसके पास खड़ा था तो यहीं पे झुक गया। आ, ये देखिए आप एक फ्लावर फ्लावरिंग कंडीशन देखिए, यहाँ जड़ देखिए, जड़, एक सेकंड, हाँ अब दिखेगा आपको। जड़ से देखेंगे तो एकदम तने के नीचे से फूल चालू होते हैं और फूल होते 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 देखिए यहाँ तक पूरा फ्लावरिंग आती है। अब ये उजेला सही से दिख नहीं रहा शायद उधर, हाँ ये दिख रहा है। ये देखिए जड़ों से फूल चालू होते हैं और पूरे ऊपर तक आते हैं। कोई भी पौधा ले लें, यहाँ देखिए, ये देखिए, उसके बाजू वाला ले लें तो ये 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 है, ये देखिए जहाँ से तना दिख रहा होगा, तने से लेके ऊपर तक पूरी फ्लावरिंग है।
नहीं आया
आ गया शायद, आ गया नहीं, कुछ फोटो खींच के डाल देते हैं इसको। तो ऐसी फ्लावरिंग चाहिए तो आप डबल का स्प्रे करें या फिर आ, कोई भी जिब्रेलिक एसिड या फिर कोई भी नैनो फार्मूलेशन की टॉनिक ले लें, उसके साथ थोड़ा सा गौमूत्र अगर मिल जाए आपको तो गौमूत्र ले लें, या फिर गौमूत्र को रात को रख के जब सुबह वो थिर हो जाता है ना, तो जो कचड़े से ऊपर वाला भाग होता है उसको लेके और 25 परसेंट स्प्रे करें, पच्चीस एम एल स्प्रे करें, मतलब एक लीटर एक टंकी पानी में, तो गौमूत्र के बाद बहुत शानदार फ्लावरिंग आती है। और अभी इस पर एक समस्या आएगी, जो कि समस्या आने का समय हो गया है, आप उसको देखेंगे लगेगा आपको पीला मोजक है, लेकिन वो पीला मोजक नहीं होता। दो तरह की पीला मोजक आते हैं, एक तो वाइट फ्लाई से आता है, तो अगर आपके पास वाइट फ्लाई नहीं है आपके खेत में तो आप पीले मोजक की चिंता छोड़ दें और इल्ली का स्प्रे करें, क्योंकि तना छेदक इल्ली घुस जाती है और रस चूस लेती है, जिससे पूरा पौधे जो है पीले पीले पड़ जाते हैं। अभी इस पर भी इल्ली है, ये देखिए, ये हालांकि तना छेदक नहीं है, लेकिन इस इल्ली का प्रकोप जो है फ्लावरिंग के समय होता है। और इस समय कोराजन का स्प्रे करने से बचें, क्योंकि अब फ्लावरिंग के समय कोराजन का स्प्रे कर देते हैं तो वो पूरी फ्लावरिंग को डैमेज कर देता है। तो कोराजन के अलावा कोई दूसरा मॉलिक्यूल ले लें और उसके साथ उस टेक्निकल के साथ स्प्रे करें। और जो जड़ों की, ओ, तने की इल्ली है जिससे पीला मोजा की शिकायत आती है, तो पी, जो हमको दिखता है कि पीला मोजा खाया हुआ है लेकिन पौधा सूखने लगता है, पत्ते पीले पड़ जाते हैं, वो आता है तना छेदक से। और तना छेदक का उपाय है आप अलिका लेके अलिका का स्प्रे करें तो अलिका पूरी तरह से उसे कंट्रोल कर लेता है। और आपके पास कौन सी समस्या है आपके सोयाबीन की खेती पे, आप इस पे कमेंट बॉक्स पर बताएं और हम कोशिश करेंगे कि हम उस समय जो समस्या है उसके बारे में भी जानकारी लेकर आएँ। महुए की भी समस्या है, इसलिए एक तारा ज़रूर मिला लें।